उत्तर प्रदेश की दस विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होना है, लेकिन विधानसभा चुनाव की तारीखें तय नहीं हुई। उससे पहले ही माहौल जो है वो कहीं ना कहीं गरमाया हुआ है। दावेदारी किसकी रहेगी मीरापुर लोकसभा, माफ कीजिएगा, Mirapur Vidhansabha Seat पर, वो सीट राष्ट्रीय लोकदल लेती है या फिर भारतीय जनता पार्टी। इसके अलावा समाजवादी पार्टी से वहाँ पर कौन प्रत्याशी हो सकता है और साथ ही साथ बहुजन समाज पार्टी वहाँ पर क्या करेगी और साथ ही साथ चंद्रशेखर की इस पर क्या भूमिका रहेगी इस चुनाव में, मीरापुर उपचुनाव पर, इसी पर हम बातचीत करेंगे। सहारनपुर के वरिष्ठ पत्रकार हैं अवनेंद्र कमल जी यहाँ पर मौजूद हैं। सबसे पहले इनसे बात कर लेते हैं। मीरापुर उपचुनाव होने वाला, प्रतिष्ठा दाव पर है बीजेपी की भी। दो हज़ार चौबीस में जो प्रदर्शन हुआ था उसके बाद अब बड़ी चुनौती है उनके लिए जीतना। मायावती भी इस बार हाथ आजमानी आजमाने की कोशिश में है उपचुनाव पर, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि जो चंद्रशेखर आज़ाद सांसद बने हैं वो कितनी मुश्किलें पैदा करेंगे एन डी ए और इंडिया के गठबंधन के लेकर।
देखिए, उपचुनाव जो है पहली पहली दफ़ा ऐसा है कि मायावती जो है उपचुनाव अपने प्रत्याशी को उतार रही हैं। इसके पहले कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि बहुजन समाज पार्टी ने उपचुनाव लड़ा हुआ हो। यहाँ तक कि निकाय चुनाव से भी दूरी बनाए रखती है। ये जो चौबीस का रिजल्ट है, इससे साफ साफ परिलक्षित होता है कि पूरे सूबे में सत्ता विरोधी लहर है और भारतीय जनता पार्टी में उत्तर प्रदेश के सिंहासन को लेकर जो उठापटक चल रही है, यहाँ से लेकर के दिल्ली तक, और आप देखिए तो सरकार की नीतियों रीतियों को लेकर के भी आम आवाम में काफ़ी कुछ जनाक्रोश है। अभी हाल का जो योगी सरकार का फैसला था कि नेम प्लेट लगाने का, कोर्ट ने उस पर रोक लगा दी। तो कुल मिलाकर पश्चिमी उत्तर प्रदेश जो है, यहाँ पर जो सीटें हैं जहाँ जहाँ चुनाव हो रहा है, वहाँ जातीय जटिलताओं में चुनाव होगा। जातीय समीकरण वहाँ बहुत मायने रखते हैं। अब मीरापुर की बात आप कर रहे हैं तो मीरापुर में चंद्रशेखर आज़ाद अगर अपनी पार्टी से जैसा कि सुनाई पड़ रहा है शाहनवाज राणा को उतारते हैं, तो दलित और मुस्लिम मुस्लिम समीकरण वहाँ काफ़ी मजबूत होगा। और वैसे भी मीरापुर सीट इससे पहले चंदन चौहान वहाँ से विजयी हुए थे, तो वहाँ काफ़ी उठापटक होगी और बीजेपी के लिए बड़ी मुश्किल होगी इस सीट पर। मुझे नहीं लगता कि बीजेपी जो जाति समीकरण है और जिस तरह से अभी से कतर ब्योंत हो रही है, काट छाँट हो रही है, खींचतान हो रही है, और आ, आ, मतलब आ, कई धुरंधर वहाँ नवाजी सालम भी तैयारी में हैं और कई ऐसे जो राजनीति के पुराने खिलंदड़ हैं वो मैदान में उतरना चाह रहे हैं, ताल ठोकना चाह रहे हैं। और टोटल जो ये चुनाव होगा ये जाति समीकरणों की चौहद्दी में होगा और उसमें बीजेपी इस सीट पर फिलहाल तो कमज़ोर साबित हो रही है।
जी, क्या लगता है कि चंद्रशेखर कितनी चुनौती दे पाएंगे इस सीट पर इस बार गठबंधन, दोनों गठबंधन एन डी ए और इंडिया को?
देखिए, चंद्रशेखर बेशक नगीना से सांसद बन चुके हैं, लेकिन अगर मायावती भी अपना कैंडिडेट उतारती हैं, जैसा कि प्रबल संभावना है, तो अभी भी मायावती का जो प्रभाव मंडल है खासतौर से दलितों में, तो उसके सामने चंद्रशेखर तो एक अभी अंकुरित मतलब पौधे की तरह हैं और मायावती विटप बन चुकी हैं, चार बार इस सूबे की सुल्तानी कर चुकी हैं। तो मायावती से चंद्रशेखर की तुलना या उनकी पार्टी की तुलना करना वो मैं बहुत समीचीन नहीं समझता हूँ। हाँ, चंद्रशेखर का जो भी कैंडिडेट होगा वो लड़ाई में भी आ सकता है। अगर दलितों का थोक वोट उसे मिलता है, कोई मुस्लिम कैंडिडेट वहाँ से उतारते हैं चंद्रशेखर जी, तो और पार्टी के प्रत्याशियों के लिए मुश्किलें खड़ी होंगी। मतलब चंद्रशेखर को भी कमज़ोर आप नहीं कह सकते हैं।
जी
हाँ, पश्चिम में उनका जनाधार बढ़ा है, खासतौर से जब वो सांसद जब से बने हुए हैं और मुस्लिमों को लेकर के जिस तरह से वो बयानबाजी कर रहे हैं, तो उनकी सिंपैथी भी लेना चाहते हैं, उनके मुद्दों को उठा रहे हैं। जैसे अभी चंद्रशेखर ने आप ही की चैनल पर बयान दिया था कि अगर कांवड़ियों को इतनी छूट दी जा रही है पदयात्रा करने की, जल लाने की, तो मुसलमानों को दस मिनट के लिए नमाज के लिए सड़क पर क्यों रोका जा रहा है? तो इन चीज़ों से मुसलमानों को भी लग रहा है कि भाई हमारा मुद्दा चंद्रशेखर उठा रहे हैं।
जी। अच्छा कमल, ये बताइए कि अभी चुनाव की तारीखों का ऐलान नहीं है, लेकिन क्या लगता है कि झगड़ा तो नहीं होगा गठबंधन में, इंडिया और एन डी ए में भी? मतलब जैसे अलायंस है दोनों पार्टियों के अपने अपने, दावेदारी कौन मजबूत करेगा वहाँ पर अपनी?
देखिए हाँ, देखिए देखिए कांग्रेस को मुझे नहीं लगता कांग्रेस ज़्यादा सीटों पर दावेदारी करेगी।
अच्छा
जहाँ जहाँ चुनाव होना होना है उसमें जैसे सीसा मऊ है और ये आपकी मीरापुर सीट है, और भी जो सीटें हैं उसमें तीन चार सीटों पर तो समाजवादी पार्टी के ही प्रत्याशी विजयी रहे हैं। तो सपा का प्रदर्शन इसमें बहुत अच्छा होने वाला है जैसा कि मुझे लगता है। और दो हज़ार चौबीस का जैसा रिजल्ट रहा फिर उस हिसाब से आप यही कह सकते हैं।
ठीक है गुरु जी। यहाँ पर अंशुल जी हैं हमारे पास, हमारे साथ, और संजय भाई भी, उनसे बात कर लेते हैं। क्या लगता है कि मीरापुर का जो समीकरण है क्या रहने वाला है इस बार, क्योंकि टक्कर लगी थी दो हज़ार चौबीस में भारतीय जनता पार्टी को, तो चुनौती बड़ी है, दो दो मंत्रियों की ड्यूटी लगा दी, क्या कहेंगे आप?
देखिए, मुझे लगता है वहाँ पे इस बार भाई आर एल डी की सीट थी वो पहले आर आर एल डी वहाँ पहले से मजबूत रही है, तो आर एल डी को हो सकता है गठबंधन में वो आर एल डी को दे दें, पर बी जे पी के लिए वहाँ मुश्किल ही पैदा होंगी। दूसरा यह है कि पार्टी समाजवादी भी काफ़ी अच्छी उसमें आ रही है। नगीना में से लड़ने के बाद चंद्रशेखर भी काफ़ी युवाओं में क्रेज रखते हैं और मुझे लगता है वो भी बढ़िया लड़ाई करेंगे वहाँ पे। और मायावती अगर खड़ी कर रहे हैं तो वो भी मुश्किलें पैदा होंगी आपस में टकराने से, पर कहीं ना कहीं आर एल डी अगर वहाँ से लड़ती है तो मजबूत आर एल डी रहने वाली है।
लेकिन जो चंद्रशेखर तो चुनौती देंगे ना इनको, बढ़िया टक्कर तो मिल जाएगी फिर। अगर चंद्रशेखर ने अगर पार्टी से वहाँ पे शाहनवाज राणा जिनकी चर्चाएं चल रही हैं, अगर कहीं वो मैदान में आ गए और वहाँ पर दलित मुस्लिम गठजोड़ बन गया तो फिर तो मुश्किलें पैदा हो जाएंगी सबके लिए, मानते हैं ऐसा?
ये तो मानते हैं। देखो, चंद्रशेखर जी के जैसे जैसे मतलब उठान पे आते जा रहे हैं, मुझे लगता है मायावती से ज़्यादा वो अब आगे निकलेंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं वो हर आदमी की आवाज़ उठाने के लिए हर जगह पहुंचते भी हैं, हर आदमी के दुख सुख में भी जाते हैं। भाई देखा है मायावती के तो पार्टी के ही लोग जाते हैं, पर वो चंद्रशेखर खुद लोगों के बीच जाते हैं, लोगों की समस्याएँ सुनते हैं और उनके लिए लड़ते भी हैं। तो कहीं ना कहीं चंद्रशेखर अब बढ़ेंगे और मुझे लगता है वो लोगों के सभी पार्टियों के लिए मुश्किलें पैदा करेंगे।
ठीक है संजय जी, यहाँ पर तो अंशुल से बात कर लेते हैं। क्या लगता है अंशुल, तुम तो पश्चिम उत्तर प्रदेश के दौरे पर रहते हो, अब उपचुनाव निकलेगा तुम भी निकल जाओगे देखने के लिए फील्ड पे क्या हो रहा है, तो उससे पहले क्या कुछ हालात लग रहे हैं तुम्हें?
हालात ये हैं कि चार पार्टियां होंगी चुनाव लड़ने के लिए, चार कैंडिडेट होंगे कम से कम।
हाँ।
इधर समाजवादी कांग्रेस का गठबंधन का कोई प्रत्याशी होगा, इधर आर एल डी बी जे पी में से कोई होगा, इधर आज़ाद आज़ाद समाज पार्टी काशीराम और बी एस पी, ये चार कैंडिडेट। अब कैंडिडेट कौन कौन लेकर निकाल पाएगा, सबसे बड़ी बात है तो कि वहाँ आर एल डी ने अपना कैंडिडेट जिताया था, और किस समय जिताया था? जब भाजपा के विरोध में, और अब पार्टी आ चुकी उनके साथ गठबंधन में, तो जनता ने भाजपा को हराया था। पहली बात है तो ये आर एल डी का विधायक चंदन चौहान बने और उसके बाद वो लोकसभा सांसद बने हैं, ये बातें अलग है। इन दोनों बातों में थोड़ा फैक्ट फैक्ट है। अब वहाँ पर बनेगा कौन, सबसे बड़ी बात है कि जब नवाजिश आलम और शाहनवाज राणा की जो जो नामचीन बात चल रही है, वो सीट गुर्जर बाहुल्य क्षेत्रों में गिनी जाती है, तो ऐसा वोटिंग फैक्टर तो लगना है कि कुछ ना कुछ तो वहाँ पे बढ़िया देखने को मिलेगा। चार कैंडिडेट होंगे। पहली बात तो कि अब कैंडिडेट कौन आएगा वहाँ पर, पहला सवाल तो यहाँ बन जाता है कि कैंडिडेट कौन कौन आएंगे। इन दोनों के नाम मिल चुके हैं, क्या पता कि चंदन चौहान की घरवाली भी चुनाव लड़ पड़े वहाँ पर। बी जे पी कहती है कि हमको लड़ाइए वहाँ पर, आर एल डी कहती है कि हमारी पौराणिक स्थिति है और हमने सीट जीती हुई है तो ये तो हमारे पास ही रहेगी।
झगड़ा तो नहीं हो जाएगा पहले चुनाव से पहले सीटों को लेकर वहाँ पर?
हाँ, बच सकता है जूता, क्या फ़र्क पड़ रहा है इसमें, ये बातें तो पार्टी वाली है, मगर कहीं ना कहीं जयंत चौधरी इस सीट को लेकर के छोड़ेंगे, क्योंकि उन्होंने उनकी पहले से ही स्थिति क्लियर है कि जो हमारी सीट थी वो हमें ही मिलनी चाहिए।
अच्छा,
अब बी जे पी मांगे, क्योंकि बी जे पी ने तो गठबंधन किया हुआ है भाई, पूरा सम्मान दे रखा है उनको, मंत्री बना दिया, अनिल कुमार को मंत्री बना दिया, तो क्या पता हो सकता है कि भाई इतनी बातें कह करके देखो आज हमने आपका सम्मान किया, कम से कम इस सीट को हमारे खाते में डाल दीजिए तो हम चुनाव लड़ लेंगे, ऐसा भी हो सकता है। इधर आती है दूसरी जो बातें आ रही हैं, जो दलित समाज की जो बातें निकल के आई हैं, आज़ाद समाज पार्टी चंद्रशेखर और मायावती जो पहली बार उपचुनाव लड़ने जा रही हैं, वर्चस्व की लड़ाई है दोनों की। चंद्रशेखर ने अपना चुनाव लड़ा, बखूबी बड़े तरीके से चुनाव लड़ा है और वो जीते हैं, नगीना से लोकसभा सांसद बने हैं और अब की बार जनता ने बड़ा खूब प्यार दिया, मगर वो एक व्यक्तित्व का चुनाव था वहाँ पर, किसी पार्टी का चुनाव नहीं कह सकता मैं कि आज़ाद समाज पार्टी वहाँ पर चुनाव लड़ रही थी, वहाँ चंद्रशेखर चुनाव लड़ रहा था। उसका उनका कैंडिडेट क्या चुनाव लड़ेगा वो आने वाले वक्त की बात होगी कि कैंडिडेट कैसे चुनाव लड़वाते हैं। और इधर बात आती है उपचुनाव में मायावती जी जो चुनाव लड़ाएंगे अब की बार, तो इन दोनों में सबसे फोकस ये रहेगा कि उनका वोट बैंक कहाँ जाता है। क्या जनता उस युवा को पसंद करेगी, उस युवा नेतृत्व के पार्टी को पसंद करेगी जिसने अब की बार कुछ करके दिखाया है, जो नॉर्मल सहारनपुर की जनता से निकला हुआ आदमी और कह रहा नगीना से वहाँ पर सांसद बन गया, या फिर उस व्यक्तित्व को चुनाव करेगी कि जो पुरानी विचारधारा दलितों की लेकर के चल रही थी मायावती, उसको उसको कैंडिडेट को बनाएगी। ये तो आने वाले वक्त में ही निकल के आएगा कि होना क्या है वहाँ पर। मगर बिल्कुल चारों में करो या मरे की स्थिति होगी, और ऐसा नहीं है कि क्लियर स्पष्ट निकल के चले जाएगा कोई, बहुत झगड़ा होगा भाई यहाँ पे, बहुत झगड़ा होगा।
करो या मरो की स्थिति यानी कि सबके लिए। काफ़ी दिलचस्प जो है चुनाव होने वाला है मीरापुर उपचुनाव। तमाम जो पत्रकार साथी थे साफ तौर पर कहीं ना कहीं कह रहे हैं कि सभी दलों के लिए कहीं ना कहीं करो या मरो ऐसी स्थिति यहाँ पर बनी रहेगी। इसके अलावा चंद्रशेखर भी कहीं ना कहीं एक बड़ा जो खेल है वो ख़राब कर सकते हैं, चाहे वो बसपा का हो चाहे गठबंधन का हो। तो देखा जाए अभी तो तारीख तारीख ऐलान नहीं हुआ, चुनाव में समय है, लेकिन उससे ठीक पहले राजनीति गर्म है और जो समीकरण निकलकर सामने आ रहे हैं उस पर कहीं ना कहीं लग रहा है कि मुकाबला जो है वो काफ़ी दिलचस्प होने वाला है मीरापुर उपचुनाव पे। टीवी नाइन यूपी के लिए सहारनपुर से विकास कपिल।